तो पिछले पार्ट में स्टैचू के जैसी दिखने वाली चीजें हाओचेन को रोकने लगी थी और फिर वो उससे कहने लगती हैं कि तुम इसे चैलेंज करने के लिए यहाँ पर क्यों आ गए और आखिरकार एक नाइट बनने में ऐसी कौन सी बड़ी बात है। लेकिन इसी के साथ अब इनकी संख्या यहाँ पर और भी ज्यादा बढ़ती ही जा रही थी और इसके बाद ये कहने लगते हैं कि उन्होंने तुम्हें कभी भी एक इंसान के जैसे ट्रीट नहीं किया, क्योंकि उनके लिए केवल तुम डीमन को मारने के लिए एक टूल हो। और अब इस तरह से ये सभी एक साथ मिलकर हाओचेन के साथ में ऐसी ही बातें करने लगते हैं। इसके बाद ये सब आगे कहने लगते हैं कि उनको भी इस बारे में बहुत अच्छे से पता है, क्योंकि सभी जानते हैं कि केवल डार्कनेस ही एटर्नल है। लेकिन अब इस वक्त इन सभी ने हाओचेन को चारों तरफ से घेर लिया था और इस तरह से वे इसको मिरेकल स्वॉर्ड से अलग करने की कोशिश करने लगे थे। इसी के साथ अब ये सभी हाओचेन को उसके मिशन से डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करने लगते हैं और फिर वो उससे कहने लगते हैं कि चलो अब हम तुम्हें सर्वाइवल का असली कोड दिखाते हैं। इसके बाद वे सभी कहने लगते हैं कि एरोगेंस, हिपोक्रेसी और फेवरेटिज्म ये सभी ह्यूमन नेचर हैं। लेकिन हम देखते हैं कि हाओचेन ने भी मिरेकल स्वॉर्ड को पाने का पूरी तरीके से डिसाइड कर लिया था और इसीलिए वह भी किसी कीमत पर इससे खुद को अलग नहीं होने देना चाहता था। तभी ये सब कहने लगते हैं कि स्वार्थपन ही सर्वाइवल का असली रूल है और इसके अलावा अब वे इसी तरीके से और भी बहुत सी बातें करने लगे थे ताकि वे इस तरीके से हाओचेन को उसके मिशन से डिस्ट्रैक्ट कर सकें। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि इसमें से एक स्टैचू बिल्कुल हाओचेन के सामने आ जाती है और फिर वो हाओचेन से कहने लगती है कि वे सब तुम्हें ऐसा बनाकर तुम्हें दबाना चाहते हैं, जबकि केवल इविल का यूज करके तुम सबसे टॉप पर जा सकते हो और असल में ऐसा करने का यही सबसे आसान तरीका है। लेकिन अब इसके वजह से उसे मिरेकल स्वॉर्ड को निकालने में काफी परेशानी हो रही थी। तभी वो एक बार फिर से हाओचेन से कहने लगते हैं कि तुम इसे जाने दो, क्योंकि ऐसा करने के बाद तुम भी पूरे फ्रीडम के साथ में यहाँ पर आ सकते हो। इसके अलावा वे सब हाओचेन से कहने लगते हैं कि तुम जिस दुनिया को बचाना चाहते हो असल में वह दुनिया बचाने के लिए डिजर्व नहीं करती और इसीलिए तुम्हें भी इससे पीछे हट जाना चाहिए। लेकिन इसके बाद भी वो इनके बातों को नजरअंदाज करके अपने दोनों हाथों से मिरेकल स्वॉर्ड को पकड़ लेता है। लेकिन अब इसके इस बात के वजह से ये सभी उसके ऊपर बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गए थे और इस तरह से अब यहाँ पर इनके जैसे और भी बहुत सारे लोग आने लगते हैं। इसके बाद वे सब कहने लगते हैं कि इस मिरेकल स्वॉर्ड को कोई भी नहीं पा सकता और इसीलिए तुम भी इसमें कामयाब नहीं हो पाओगे। अब हम देखते हैं कि इनके बातों के वजह से हाओचेन को अपने पास्ट के बारे में बहुत सारे विजन आने लगे थे, जिसके बाद वे सब कहने लगते हैं कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम इसका यूज करके डीमन को हरा पाओगे। लेकिन हम देखते हैं कि हाओचेन को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, जिसके बाद ये सब उससे कहने लगते हैं कि तुम इसके बारे में सपना देखना बंद कर दो, क्योंकि तुम तो इंसानियत की उम्मीद भी नहीं बन सकते, बल्कि तुम केवल इंसानों के पाप करने वाले ही बन पाओगे। अब इनके इन बातों के वजह से हाओचेन को और भी बहुत ही खतरनाक विजन आने लगे थे, जिसे देख अब हाओचेन भी खुद बहुत ही ज्यादा घबराने लगा था। जिसके बाद ये सब उससे कहने लगते हैं कि इंसानियत तो बहुत समय पहले ही पूरी तरह से बर्बाद हो गई होती, और इसीलिए अब तुम भी उन सभी के साथ में हेल के अंदर जाने वाले हो। अब इस वक्त ये सभी हाओचेन के ऊपर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो गए थे और फिर इतनी बात कहने के बाद वो इसे मिरेकल स्वॉर्ड से अलग कर देते हैं। लेकिन अभी भी हाओचेन इनके सामने हार मानने के लिए रेडी नहीं था, जिसे देख अब ये सभी एक बार फिर से इसे चारों तरफ़ से पकड़ना शुरू कर देते हैं ताकि वो इस तरीके से इसको मिरेकल स्वॉर्ड के पास में पहुँचने से रोक सकें। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि हाओचेन भी इनके सामने कुछ भी नहीं कर पा रहा था और वो जब कभी भी मिरेकल स्वॉर्ड के तरफ़ जाने की कोशिश कर रहा था, वे सब एक साथ मिलकर हाओचेन को पीछे की तरफ़ खींच दे रहे थे। लेकिन अब इनके इस हरकत के वजह से हाओचेन भी इनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो गया था, क्योंकि आखिरकार वो यहाँ पर मिरेकल स्वॉर्ड को लेने के लिए आया था और इसके बाद वो अपने पावर का यूज़ करके इन सभी को खुद से अलग कर देता है। इसके बाद वो इन सभी से कहता है कि तुम केवल यहाँ पर कचड़े के जैसे हो और फिर इतनी बात कहने के बाद वो उन सभी बातों के बारे में याद करना शुरू कर देता है, जिन बातों के बारे में उसे नाइट बनने के समय बताया गया था। लेकिन इसके अलावा हाओचेन उन सभी बातों के बारे में भी याद करना शुरू कर देता है, जिसको अभी तक हाओचेन ने नाइट बनने के लिए सफ़र किया था। इसीलिए वो गुस्से में कहता है कि मुझे इंसानियत में पूरा यकीन है और इसीलिए अब चाहे तुम कुछ भी कर लो, तुम मुझे मिरेकल स्वॉर्ड को लेने से नहीं रोक पाओगे। अब इसके इस बात को सुनकर ये सभी बहुत तेज़ी से हाओचेन के तरफ़ जाने लगते हैं, जिनको देख हाओचेन कहता है कि मैं जब तक यहाँ पर हूँ, तब तक मैं किसी भी कीमत पर इंसानियत को बर्बाद नहीं होने दूँगा और ना ही किसी को ऐसा करने में कामयाब होने दूँगा। अब इतनी बात कहने के बाद वो फिर से मिरेकल स्वॉर्ड को लेने के लिए जाने लगता है और इसी के साथ वो कहता है कि अगर मुझे इंसानियत को बचाने के लिए मिरेकल स्वॉर्ड की ज़रूरत है, तब इसे मैं किसी भी कीमत पर हासिल ज़रूर करूँगा और इसीलिए अब यहाँ पर ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो कि मिरेकल स्वॉर्ड को मुझे पाने से रोक सके। अब इतनी बात कहने के बाद वो इन सभी को मारना शुरू कर देता है और इस तरह से वो इन सभी को अपने रास्ते से हटाते हुए आगे की तरफ़ जाने लगता है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि ये सभी भी हाओचेन के ऊपर और ज़्यादा गुस्सा हो गए थे और इसीलिए वो किसी भी तरीके से उसे रोकने की कोशिश करने लगते हैं। लेकिन अब हाओचेन ने भी किसी भी कीमत पर मिरेकल स्वॉर्ड को पाने का डिसाइड कर लिया था और इसके बाद वो इनसे कहता है कि तुम सभी केवल अपने इसी सोच के वजह से हमेशा हमेशा के लिए इसी गलत दुनिया में रहने के लिए सही हो। और अब इतनी बात कहने के बाद वो मिरेकल स्वॉर्ड के तरफ़ एक लंबा जंप लगा देता है और अब इस तरह से उसने मिरेकल स्वॉर्ड को अपने हाथों में पकड़ लिया था। अब इसके बाद हम देखते हैं कि मिरेकल स्वॉर्ड के अंदर से कोई पावर बाहर आने लगी थी और अब इस तरह से ये सभी हाओचेन को रोकने के लिए कुछ भी नहीं कर पाते। इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन ने मिरेकल स्वॉर्ड को यहाँ से निकालना शुरू कर दिया था, जिसके दौरान हम यहाँ से एक ड्रैगन को बाहर आते हुए भी देख पाते हैं। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि ये सब ऊपर से हाओचेन को रोकने के लिए फिर से आने लगे थे।
लेकिन अब इसी वक्त हाओचेन मिरेकल स्वॉर्ड को बाहर निकालने में भी कामयाब हो जाता है, जिसके पावर के वजह से ये सभी एक साथ में डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और अब इस तरह से वो हाओचेन को रोकने के लिए कुछ भी नहीं कर पाते। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि अब इस जगह से एक पावर भी बाहर आने लगी थी, जिसे देखकर मास्टर यांग और यूगोंग भी काफी खुश हो गए थे, क्योंकि वो समझ गए थे कि यह पावर मिरेकल स्वॉर्ड की है और इसका मतलब है कि मिरेकल स्वॉर्ड अब अवेकन हो चुका है। इसके बाद मास्टर यांग कहने लगते हैं कि आखिरकार हाओचेन इसे पाने में कामयाब हो गया, लेकिन असल में यह चीज अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि पिछले 6000 सालों से इंसानियत इसी मौके का इंतजार कर रही थी और आखिरकार अब लाइट सन अवेकन हो चुका है। इसके बाद वो कहने लगते हैं कि हाओचेन आखिरकार इस टेस्ट के असली मतलब को समझने में कामयाब हो गया, लेकिन आखिरकार आज हाओचेन ने ऐसा कर दिखाया है और अब इन सभी बातों के वजह से उनको काफी खुशी हो रही थी। लेकिन इसके बाद वो कहने लगते हैं कि केवल वही हाईएस्ट पॉइंट तक पहुंचने में कामयाब हो सकता है जिसके अंदर फुल कॉन्फिडेंस और डिटर्मिनेशन हो। और इसके बाद वो कहते हैं कि हाओचेन के पास में ये दोनों चीजें हैं जिसके वजह से वो मिरेकल स्वॉर्ड को पाने में कामयाब हो पाया। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मिरेकल स्वॉर्ड के दोनों स्वॉर्ड स्पिरिट बाहर आ गए थे और इसके बाद वो हाओचेन को अपना मास्टर मानने के लिए रेडी हो जाते हैं, क्योंकि आखिरकार हाओचेन मिरेकल स्वॉर्ड को बाहर निकालने में कामयाब हो गया था। लेकिन इसी के साथ वो हाओचेन से कहते हैं कि अब हम आपके साथ में एक ब्लड बॉन्ड बनाएंगे और इसीलिए अब हमारे सामने चाहे कितनी भी बड़ी मुसीबत क्यों ना आ जाए या फिर चाहे हमारे सामने कितना भी बड़ा अंधकार क्यों ना हो, या इसके अलावा अगर हमारे सामने खुद मौत भी आ जाए, लेकिन उस कंडीशन में भी हम आपके साथ में खड़े रहेंगे और फिर उसका जो भी रिजल्ट होगा हम उसे एक साथ में शेयर करेंगे। इसी के साथ वो हाओचेन से कहते हैं कि अब से हम आपको अनलिमिटेड करेज यानी साहस देंगे, जिसके वजह से आपकी लाइट और स्ट्रेंथ भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। और इसके बाद वो हाओचेन से अपना नाम बताने के लिए कहते हैं, जिसके बाद हाओचेन इनसे ब्लू रेन और हिबिस्कस ऑफ लाइट का नाम बताता है। अब इस तरह से यह मिरेकल स्वॉर्ड हाओचेन की हो गई थी, जिसके अंदर से हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा पावर भी बाहर आ रही थी, लेकिन असल में अभी भी कोई इसके असली पावर के बारे में नहीं जानता। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि ये दोनों ड्रैगन हाओचेन के पास में आकर खड़े हो जाते हैं और फिर कुछ समय के बाद हाओचेन अपने आप को यहाँ से बाहर पाता है। लेकिन अब हाओचेन को समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार वो यहाँ पर कैसे आ गया, क्योंकि अभी कुछ समय पहले तो वो यहाँ से किसी दूसरे जगह पर था। लेकिन अब इसी के साथ मिरेकल स्वॉर्ड भी उसे अपने पास में नजर नहीं आता और इसीलिए वो हैरानी से कहता है कि आखिरकार मिरेकल स्वॉर्ड कहाँ पर चला गया। तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि मास्टर यांग भी यहीं पर होते हैं, जो हाओचेन से कहते हैं कि मिरेकल स्वॉर्ड अब तुम्हारे अंदर है और यही वजह है कि वो अभी राइडिंग स्पिरिट वैली के अंदर नहीं है। लेकिन अब मास्टर यांग के इस बात को सुनकर हाओचेन थोड़ा सा हैरान हो गया था, क्योंकि उसे अभी इनके बातों के ऊपर यकीन नहीं हो रहा था।
लेकिन इसके बाद वो जैसे ही अपने चेस्ट के ऊपर अपने हाथ को रखता है, तब इसके बाद वो अपने विजन में उन सभी बातों के बारे में देख पाता है जो कि उसके साथ में मिरेकल स्वॉर्ड ने किया था। और फिर हम देखते हैं कि जब ब्लू रेन और हिबिस्कस ऑफ लाइट ने हाओचेन के साथ में ब्लड बॉन्ड बनाने की बात की थी, तब उसके बाद से उन दोनों की पावर हाओचेन की बॉडी में मर्ज होने लगी थी और इसीलिए अब मिरेकल स्वॉर्ड के ये दोनों स्वॉर्ड स्पिरिट इसके बॉडी के अंदर मर्ज हो चुके होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन अपनी बॉडी के अंदर से उन पावर को बाहर आते हुए देख पा रहा था और अब इस बात से उसे भी काफी हैरानी हो रही थी। लेकिन इसके बाद फिर मास्टर यांग इसे बताते हैं कि वो दोनों स्वॉर्ड स्पिरिट स्वॉर्ड के साथ में एक हो गए हैं, इसीलिए अब फ्यूचर में तुम जैसे जैसे ग्रो करोगे तब उसी के साथ ये स्वॉर्ड स्पिरिट भी तुम्हारे साथ में ग्रो करते रहेंगे, जिसके वजह से मिरेकल स्वॉर्ड की ताकत भी समय के साथ में बढ़ती जाएगी। और इसके अलावा वो हाओचेन से यह भी बताते हैं कि इसके अंदर अनलिमिटेड पोटेंशियल है। लेकिन इसी के साथ हम देखते हैं कि मास्टर यांग के चेहरे पर कोई चिंता भी नजर आ रही थी और इसके बाद वो हाओचेन से कहते हैं कि तुम तो मिरेकल स्वॉर्ड को पाने में कामयाब हो गए, जिसका हम पिछले 6000 सालों से इंतजार कर रहे थे। लेकिन इसी के साथ वो हाओचेन को बताते हैं कि यह रास्ता बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट है और इसी के साथ यह चीज बहुत ज्यादा डेंजरस भी है, जिसके वजह से अगर तुमने एक बार इस रास्ते पर आगे जाने का डिसाइड कर लिया तो फिर उसके बाद वहां से लौटने का भी कोई चांस नहीं है। लेकिन हम देखते हैं कि हाओचेन को इनमें से किसी भी बात के बारे में कोई भी चिंता नहीं थी, क्योंकि वो इंसानियत को बचाने के लिए कुछ भी कर देना चाहता था और इसीलिए वो मास्टर यांग से भी कहता है कि आपको इसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आखिरकार आज मैं इस मिरेकल स्वॉर्ड को पाने में कामयाब हो गया हूँ और इसीलिए मैं अपने इस मिशन को जरूर ही कंटिन्यू रखना चाहता हूँ, चाहे भले ही इसमें मेरे वापस लौटने का कोई भी चांस क्यों ना हो। तब इसके इस बात को सुनकर मास्टर यांग भी थोड़े देर के लिए हैरान हो जाते हैं, क्योंकि अब इनको हाओचेन के अंदर सिंगयू भी पूरे साफ तरीके से नजर आने लगा था, जहां पर उन्होंने मास्टर यांग से कहा था कि मेरे और अनेंडा के बीच का बैटल कभी भी हो सकता है और इसके अलावा इसमें लाइफ और डेथ के बारे में भी कुछ नहीं कहा जा सकता। इसी के साथ वो इनसे कहते हैं कि अब इस बार तो इसमें वापस लौटने का भी कोई चांस नहीं है, जिसके वजह से वो चाहते थे कि हाओचेन जब तक सेवेंथ रैंक तक ब्रेक थ्रू करने में कामयाब नहीं हो जाता तब तक वो इसके बारे में हाओचेन को कुछ भी नहीं बताएंगे। अब इतनी बात कहने के बाद हाओचेन के फादर वहां से चले गए थे। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि इन सभी बातों के वजह से मास्टर यांग भी काफी उदास हो गए थे। अब इसके बाद कहानी वापस प्रेजेंट में आती है, जहां पर मास्टर यांग हाओचेन को देख काफी खुश हो गए थे और फिर वो उससे कहते हैं ऐसा लगता है कि मिरेकल स्वॉर्ड ने गलत इंसान को नहीं चुना है। इसके बाद वो हाओचेन से कहते हैं कि अब तुम मिरेकल स्वॉर्ड के ग्लोरी को पाने में कामयाब हो गए और इसीलिए अब तुम लाइट से लेकर अलायंस को भी लीड करने के लिए काबिल हो, क्योंकि आखिरकार तुम तो सन ऑफ लाइट हो। इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन भी यह जिम्मेदारी लेने के लिए रेडी हो गया था और इसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना।